नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। एक मई 2024 बुधवार का दिन है। बैसाख माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि और नक्षत्र है श्रवण। शुभ नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त नहीं है। राहु काल का समय दोपहर 12 बजे से दोपहर एक तीस तक। राहु काल के समय में कोई भी नया और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मिथुन राशि, आज देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन हो रहा है। देवगुरु आपके सप्तम और दसम भाव के स्वामी हैं और देवगुरु आपके लिए गोचर आपके द्वादश भाव में आ रहे हैं। तो ऐसे में ये भाव होता है विदेश का भाव, एकांत का भाव, अध्यात्म का भाव। तो देवगुरु के यहाँ आने से उनकी दृष्टि आपके चतुर्थ भाव, छठे भाव, अष्टम भाव पर होगी। तो देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर से मिथुन वालों कार्यस्थल पर हल्की फुल्की मुश्किलें हो सकती हैं। यात्राएं होंगी लेकिन थोड़ी थकान देगी यात्राएं। धन तो आएगा पर खर्चे बढ़े हुए हैं और इस समय स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा सावधान रहिएगा, खासकर पेट का ध्यान रखिएगा। वैवाहिक जीवन में भी थोड़ी सी दिक्कतें दे सकते हैं देवगुरु, तो यानी उनका ये गोचर आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है। उपाय क्या करेंगे उसके पहले जानिए कि आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाए रखने के लिए रचनात्मक विचारों को लागू करें और जीवन साथी परिवार के साथ, परिवार के जो लोग हैं, समय थोड़ा उनके साथ बिताएं, समय का आनंद लें तो उत्तम रहेगा। उपाय के तौर पर इस समय आपको नियमित रूप से जो लोग मिथुन वाले हैं, देखिए गुरुवार के दिन गाय को गुड़ खिलाइए, एक चुटकी हल्दी डालकर आप गाय को गुड़ खिलाइए, इससे मुश्किलें कम होंगी। अब बात करते हैं दैनिक राशिफल के बारे में। तो मिथुन वालों, आज का दिन ठीक है लेकिन कुछ मामलों में थोड़ा भारी है। आज स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा और पारिवारिक जो भी समस्याएं हैं उससे बचे। थोड़ी कार्यों में व्यस्तता रहेगी। हालांकि आज के दिन किसी के भरोसे अपने महत्वपूर्ण कार्य को मत छोड़िएगा। जो व्यापारी भाई हैं, स्थिति सामान्य है, थोड़ा परिश्रम करना है। सहयोगियों के साथ तालमेल बनाकर चलें। नए इनकम के स्रोत बनते भी दिखेंगे। जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई लिखाई के मामलों में थोड़ी समस्याएं हो सकती है। गायत्री मंत्र पढ़ें और पढ़ाई पर फोकस बनाए रखें, बेवजह समय नष्ट ना करें। स्वास्थ्य के मामलों में पेट का ख्याल रखिएगा, पानी खूब पीजिए और इसमें मानसिक रूप से तैयार रहें, पॉजिटिव सोचें। दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें। जो व्यापारी भाई हैं, कोई कार्य पेंडिंग है उनको तुरंत पूरा करें। जो युवा वर्ग है, माँ के साथ थोड़ा वक्त बिताएं तो आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलेगा, सुकून मिलेगा। वैसे तो रुके हुए तमाम कार्य संपन्न होंगे, धन कमाने के कुछ रास्ते भी मिल रहे हैं, सोच समझ कर आगे बढ़े और बेवजह किसी से मत उलझिएगा। बुद्धि विवेक से जो भी निर्णय लेंगे उसमें सफलता है। शाम से लेकर रात तक किसी शुभ मंगल कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकते हैं, समय बीतेगा। आपका शुभ रंग है धानी, भाग्य साथ निभाएगा पैंसठ प्रतिशत, भाग्यांक पाँच है। अगर किसी को उधार दिया था वो मिल सकता है, प्रयास करें। धन्यवाद।